गाइज अभी मैं ram setu ये फिल्म देख के आया हूँ और मजाक नहीं, जिन लोगों को लग रहा था ना कि ये फिल्म उतनी अच्छी नहीं होगी तो उन्हें ये फिल्म रॉन्ग प्रूव करने वाली है। इस फिल्म से रिलेटेड मैं इस वीडियो में कोई भी स्पॉयलर्स नहीं दूंगा, लेकिन मैं इतना कहना चाहूंगा कि जब आप ये फिल्म थिएटर से देख के बाहर निकलोगे तो आपके चेहरे पे एक अलग ही स्माइल होगी। अब इस फिल्म का ट्रेलर देख के जिन लोगों को भी लग रहा था कि ये फिल्म उतनी अच्छी नहीं होगी वो तो रॉन्ग प्रूव हो ही जाएंगे, लेकिन रॉन्ग प्रूव होने के बावजूद भी उन्हें अच्छा लगेगा क्योंकि इस फिल्म का एंड ही कुछ ऐसा है। लेकिन हम इस फिल्म के बारे में शुरुआत से बात करते हैं। जैसा कि हमने इस फिल्म के ट्रेलर में देखा था कि ram setu को तोड़ा जाने वाला है, जिसके लिए अपनी इंडिया की गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में एक एफिडेविट भी फाइल करते हैं, जिसमें ये कहा जाता है कि ये जो ram setu है इसे भगवान श्री राम ने नहीं बनाया, बल्कि ये जो ram setu है ये अपने आप नेचुरल फेनोमेनन से बना है। और ram setu एक मैन मेड आर्टिफैक्ट नहीं है, यानी इसे राम जी ने नहीं बनाया है। ये प्रूव करने के लिए akshay kumar के कैरेक्टर को हायर किया जाता है, जो कि इस फिल्म में एक आर्कियोलॉजिस्ट है। और आर्कियोलॉजिस्ट का तो काम ही होता है गधे मुर्दे उखाड़ना, लेकिन इस कैरेक्टर की उसी जर्नी को इस फिल्म में दिखाया गया है कि वो कैसे नॉन बिलीवर से एक बिलीवर में कन्वर्ट होता है, कि वो कैसे बिलीव करता है कि ram setu को सच में भगवान राम जी ने बनाया है। और इस फिल्म में बहुत से पुराणों में से बहुत से रियल फैक्ट्स भी बताए गए हैं जो बहुत लोगों को कम पता है। और पुराणों में लिखे उन्हीं फैक्ट्स के सहारे सात हजार साल पहले जो हिस्ट्री दफन हुई है उसी को कुरेदने की ये लोग कोशिश करते हैं, जिसे इस फिल्म में बहुत अच्छे से दिखाया गया है। हाँ, इस फिल्म में थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स भी है, लेकिन उतने बड़े प्रॉब्लम्स नहीं है जितनी अच्छी ये फिल्म है। इंटरवल के पहले का जो पार्ट है वो आप लोगों को थोड़ा सा स्लो पेसिंग लग सकता है, क्योंकि इंटरवल के बाद जो कुछ भी होने वाला है ये उसके लिए एक बिल्डअप है। और जैसा कि हमने ट्रेलर में भी देखा था कि हमें इस फिल्म में थोड़े सीजीआई प्रॉब्लम्स भी दिख सकते हैं, जैसा कि हमें वो सूट दिखाया गया है जिसमें akshay kumar का कैरेक्टर समंदर के अंदर डाइव करता है, वो सूट हमें नकली फील होता है। एक्चुअली यहाँ पे सीजीआई करने की जरूरत ही नहीं थी, वो प्रैक्टिकल इफेक्ट्स का भी यूज कर सकते थे या फिर रियल सूट भी बना सकते थे, बट उन्होंने यहाँ पे ऐसा नहीं किया। लेकिन अगर देखा जाए तो ये फिल्म हमें सीजीआई नहीं बेच रही है। इस फिल्म का जो मेन फोकस है वो है अपने पुराणों में छुपे हुए फैक्ट्स और ram setu की हिस्ट्री, और कैसे ये लोग सात हजार साल पहले दफन हुई हिस्ट्री को लोगों के सामने लाते हैं। इसलिए मैंने इस फिल्म को देखते वक्त सीजीआई को उतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया और आप लोग भी मत देना। लेकिन एक्चुअली इस फिल्म में आयरन मैन की सूट के अलावा हमें पानी के अंदर के जो शॉट्स दिखाए गए हैं, जहां पे सीजीआई मछलियां भी दिखाई गई है, वो बहुत ही बिलीवेबल लगती है। अब आते हैं इस फिल्म के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, जो कि है इंटरवल के बाद का पार्ट। और मैं सच कह रहा हूँ कि इंटरवल के बाद ये फिल्म जो पेसिंग पकड़ती है वो बहुत ही सही है। और इसके सेकेंड हाफ में हमें जो कुछ भी दिखाया जाता है, मैं सच कह रहा हूँ आप लोगों के गूजबम्स आ जाएंगे। इस फिल्म का इंटरवल होता है एक कैरेक्टर के इंट्रोडक्शन से, जिसका नाम है एपी। और ये फैक्ट है कि ये जो कैरेक्टर हमें दिखाया गया है एपी का, ये आप लोगों को akshay kumar के कैरेक्टर से भी बहुत ज्यादा पसंद आएगा। और अगर मुझसे पूछो तो मैं तो जरूर कहूंगा कि ये फिल्म आप लोगों को थिएटर में जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि ये फिल्म ram setu के अस्तित्व के रिलेटेड या फिर कह लो रामायण के अस्तित्व के रिलेटेड आपके जो कुछ भी डाउट्स है उन डाउट्स को ये फिल्म क्लियर करती है। क्योंकि रामायण एक सिर्फ कथा नहीं है बल्कि अपनी इंडिया की हिस्ट्री है। इंटरवल के बाद इस फिल्म में ऐसे बहुत से सीन्स है जिन सीन्स में आपको गूजबम्स तो जरूर आएंगे। और हाँ, एक सस्पेंस दिखाया गया है इस फिल्म में जिसे हम प्रेडिक्ट तो कर ही सकते हैं, लेकिन जब वो प्रेडिक्शन इस फिल्म में सच होती है तो मैं सच कह रहा हूँ बहुत ही अंगार गूजबम्स आते हैं। ram setu को देखने के बाद मैं चाहता था कि जो भी ram setu की हिस्ट्री दिखाई गई है, रामायण की हिस्ट्री दिखाई गई है, उसके थोड़ा और डीप जाना चाहिए था इन लोगों ने। वैसे इस फिल्म के एंड में हमें एक कोर्ट सीन भी देखने को मिला है जो कि बहुत ही तगड़ा है।
देखो, अब इस फिल्म के बारे में मैंने अच्छा भी बोला है और थोड़े निगेटिव पॉइंट्स भी निकाले हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये फिल्म बहुत तगड़ी है। लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट कहूंगा कि इस फिल्म का जो सेकेंड पार्ट है वो बहुत तगड़ा है, जिसमें आप लोगों को गूज बम्स की कमी नहीं होगी। अब बहुत से लोग ऐसे भी होंगे कि इस फिल्म को देखने के बाद इस फिल्म को कार्तिकेया से कंपेयर करेंगे, लेकिन ऐसा ना ही करोगे तो अच्छा होगा, क्योंकि ये फिल्म हमें कार्तिकेया जैसी मिस्ट्री तो प्रोवाइड करती है, लेकिन ये फिल्म अपने आप में ही कुछ डिफरेंट भी हमें देती है। इस फिल्म में हमें कुछ ऐसे सीन्स भी दिखाए गए हैं जो एक्चुअली रियल है, जो आप लोगों को फिल्म देखते वक्त समझ में आ ही जाएगा। और हाँ, इस फिल्म में कोई भी गाना नहीं है, कोई भी आइटम सॉन्ग नहीं है, लेकिन इस फिल्म का जो बैकग्राउंड स्कोर है वो बहुत अच्छा है, जो इस फिल्म के टोन के साथ सही बैठता है। लेकिन इंटरवल के बाद यही बैकग्राउंड म्यूजिक और भी तगड़ा हो जाता है। जो भी है, ये फिल्म मुझे बहुत अच्छी लगी और बॉलीवुड सुधर रहा है ये देख के मुझे और भी अच्छा लग रहा है। अरे हाँ, मैंने तो आदि पुरुष के बारे में बात ही नहीं की। इस फिल्म में जो भी सीजीआई दिखाया गया है, जैसा भी है, वो हंड्रेड परसेंट आदि पुरुष से कई गुना बेटर है। इस फिल्म को देखने से पहले इस फिल्म से रिलेटेड मेरे कुछ भी एक्सपेक्टेशंस नहीं थे, लेकिन इस फिल्म को देखने के बाद मुझे अब लग रहा है कि कार्तिकेया जैसा इसका भी अब यूनिवर्स बनाना चाहिए, जिसमें ऐसे ही akshay kumar का जो कैरेक्टर है अपनी हजारों सालों पुरानी दफन हुई हिस्ट्री को बाहर निकाले, जो मैं जरूर देखना चाहूंगा। और हाँ, आप लोग ये फिल्म देखने वाले हो या नहीं मुझे कमेंट में जरूर बताना, या फिर आप लोगों ने ये फिल्म देख ली है तो वो भी मुझे कमेंट में बताना कि ये फिल्म आपको कैसी लगी, गूज बम्स आए कि नहीं आए। और इन लोगों ने जिस तरीके से इस फिल्म को एंड किया है वो मुझे लग रहा है कि इस फिल्म का इससे परफेक्ट एंड हो ही नहीं सकता। सो यही थे मेरे ram setu इस फिल्म से रिलेटेड थॉट्स। अगर आप लोगों को इस वीडियो में से कुछ भी पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.